दोस्तों आपने देखा होगा कि आप पंखें को बंद करते हैं तो दुबारा ओन करने पर आपका पंखा नहीं चलता तो जनाब इसकी वज़ा क्या है अगर यह आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीज़ेगा असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूं मुहमद उस्मान और आप देख रहे हैं टेक्नालजी टीचर उर्दू यूट्यूब चैनल चलिए दोस्तों बख जाया कि यह बगएर अपनी वीडियो का आगास करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं कि एक कपैस्टर का एक फैन में काम किया है दरसल दोस्तों हमारे जो फैन्स होते हैं यह सिंगल फेस मोटर पर मुश्तमिल होते हैं और सिंगल फेस मोटर खुद से साल स्टार्ट नहीं होती यानि कि अगर हम उसे उलेक्रिक करुट दे तो वो खुद से स्टार्ट नहीं होती उसे स्टार्ट करवाने के विए एक कपैस्ट्र लाजमिया लगाना पड़ता है दोस्तों single phase motor में दो तरह की winding होती है starting winding और एक running winding जो starting winding होती है ये motor को initial torque मुहाया करती है क्योंकि single phase motor as a self start नहीं है इसी वज़ासे हम उसकी starting winding होती है उसके series में एक capacitor लगा देते हैं जो के starting winding को starting torque मुहाया करता है जिसकी वज़ा से हमारा पंखा चलना start कर देता है तो दोस्तों अब बात करते हैं ये capacitor खतम क्यों हो जाता है दोस्तों दोस्तों बात ये है कि जब एक capacitor मुस्तसल चलता रहेगा अपनी working करता रहेगा और कभी कभी voltage अप down होते रहते हैं तो कपेस्टर चार्ज और डिस्चार्ज एक सेकंड में पचास दफा ऐसी current में होता रहता है तो जिस वज़ा से हमारा जो कपेस्टर है वो अचानक से फूल जाता है voltage के बहुत ज्यादा हो जाने के वज़ा से या फिर जब कपेस्टर बहुत जादा चार्ज या डिस्चार्ज होना शुरू हो जाए तो या पिर तब जब इसकी जो plate है जो हमारे कपेस्टर में 2 तरह की plate होती है वो कमजोर पढ़ जाए तो जैसे ही कपैसिटर फूल लाता है तो हमारा कपैसिटर काम करना छोड़ देता है यानि कि जो वर्किंग वो पहले कर रहा होता है तो वो वर्किंग वो बंद कर देता है तो हमारा fan जो है वो single phase motor पर मुझतमिल होता है और जैसा कि वो self start नहीं है तो जैसे capacitor खराब होता है तो हमारा fan खुद से नहीं चलता इसलिए हमें उसका capacitor चेंज करने की जरुरत पड़ जाती है तो उमीद करता हूं दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर आपकी information में थोड़ा सा विजाफा हुआ है तो मेरे इस वीडियो को like लाजमी कीजेगा और इस वीडियो को share भी लाजमी कीजेगा इसी तरह तमाँ ने नाजरीन से मैं गुजारिश करता चलू कि अगर आपको वीडियो पसंद आई है और next आप technology related वीडियो देखना चाते हैं तो मेरे चैनल को subscribe लाजमी कीजिए नीचे subscribe का red बटन दिया क्या होगा उसे press करके आप चैनल को subscribe कर सकते हैं और साथ ही में उसके bell icon को भी लाजमी प्रेस कीजेगा ताके तमाम आने वाली मेरी नई technical वीडियो का notification आपको मिल सके इसी के साथ अपने host महमद उस्मान को दीजे इजादत अपना बहुत सारा खयार रखेगा मुझे दौआ में याद रखेगा अल्ला हाफेज